नहीं कर सकता, लेकिन मैं यह समझ जरूर सकता हूँ, समझने की कोछिस जरूर कर सकता हूँ कि उन कस्टों से आपने कैसे लड़ाई लड़ी हैं और समाज में आपने अस्तान अपना बनाया है आपको बढ़ता हुआ देखके हमें ऐसा लगता है कि इस धर्ती पे खुदा है और वो जिसका कोई नहींtechnिया में उसका खुदा है भगवान को श्रीड़वान समझ सकता और आप अगरी भवना को समझेए आप से बड़ा भगवान कौन हो सकता है भगवान को मैं देखा नहीं हुँ अलब तो बस साधारण इंसान है अलब sera नवश्कार दोस्तों मैं हूँ जितेंदर दिव्यांग और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जोस एक्स्प्रेस कभी जब छात्रों की बात आती है जीवन बनाने की बात आती है तो एस मिस्राजी का नाम दिया जाता है पटना में अगर देखा जाए तो धरातल से जुड़े हैं तो एस मिस्राजी जुड़े हैं ऐसे तमाम टीचर है मैं यह नहीं कहूंगा लेकिन अब तक सन 2004 से लेके 2022 तक जब कोई अगर नाम लिया जाता है तो एस मिस्राजी का नाम लिया जाता है आज हमारी यूट्यूब चैनल पे है एस मिस्रा जी जो कि पटना के एक प्रसिद टीचर है और सुलाहवा रैंक यह था आईस आप समझ सकते हैं कि आईस में सुलाहवा रैंक लाना कहीं न कहीं है यह सिच्छा है सिच्छा कुछ भी कर सकता है आईसे ही जानते हैं कि इस्तिती क्या रही होगी उस पल का जब सर एक आईस रैंक में सुलाहवा रैंक लाए होंगे सबसे पहले तो आपका सुआगत है मेरे यूट्यूब चैनल जोस एक्सप्रेस सर थैंक यू थैंक यू जितनलर जी कैसे हैं आप बहुत अच्छे है सर क्रिपा है सर मैं आपसे सवल आप करना चाहूंगा कि आप 2004 से लेके 2012 तक पटना में और आईस में 16 हवा रैंक लाके चूँकी आईस एक फॉर्ट लोग कहते हैं कि फॉर्ट डाइंक का एक सर्विसेस है और सर्विस में लोग कहते हैं कि सब को सर्विस करना चाहिए लेकिन आप सर्विस नग करके एक टीचर बनने का कैसे सफना था नहीं आपने देखे ऐसा है जितनलर जी ये क्वेस्चिन तो मैं जहां जाता हूं सारे लोग मुझसे पूछते हैं कहीं बूख जान जाते हैं कि ये कहानी था हुआ क्या था कि जिसमें मैं गया था सेलेक्शन हुआ था हमारा उस समय कि आसपास की बात है कि उस समय मैं एक वर कोटा गया था गोमने के लिए तो कोटा में मैंने पाया क्या कि आलमोस्ट जो है 50 percent टीचर जो वो बिहार के थी और इस्टुडेंट तो कहिए कि 100% बिहार के थे लगभग 100% बाकी जगए की बात आप छोड़ दो बिहार के बच्चों ने कोटा को कोटा बनाया मैं बड़ी देर तक बहुत दिनों तक यह सोचता रहा कि आखिर यह कहानी क्या है भई कि बच्चे भी बिहार के है टीचर भी बिहार के हैं तो क्या अपने बिहार में जगे की कमी होगे कि लोग एक दूसरे स्टेट में एक दूसरे जगह पे जाके आपस में इंटरेक्ट कर रहे हैं तो ये बात मुझे थोरी सी अटपटी लगी और उसी समय मैंने ये निड़ने लिया कि नहीं अब अपने बिहार के लिए अपने को कुछ करना है और मैं बिहार में आ गया और तब से मैं बिहार के लिए लगातार काम कर रहा हूँ और हमारे और भी तमाम से योगी पहली बार कब बिहार में आप आये थे बिहार का तो मैं हूँ ही पढ़ाने के परपस से मैं 2004 में आ गया थे 2004 से लेके और अब में क्या बदलाव दिख रहा है सर। बदलाव है बहुत सारे बदलाव आये हैं लेकिन एक अभी जो रिसेंट बदलाव है पिछले 5-6 साल से मैं महसूस कर रहा हूँ वो है कि सिक्षा का असर थोड़ा डाउन हुआ है बेरोजगार ही बहुत बढ़ गी है र बच् deposits मेहनत करना चा रहे है लेकीन हमसायद माहल बहुत बहुत बेहतर यहाँ पपर बना नहीं पा रहे है तो आज देख लीप师 सर आप जैसे भी आप लोग बच्चे को तयार कर दे आ हैं लोग कहते हैं कि अस्थंप तयार कर देना उसके बाद मेल तयार होता है लेकिन आ पहले में एक दोनी पहले NTPC को लेकर बहुत काफी ठिकाठी पुड़ी चल रहा है बच्चे धरनापया है उनके साथ जो जितनी उम्मीदें से सारी उम्मीदें टूट गई है सर इसमें आप क्या कहना चाहेंगे बिल्कुल उम्मीदें टूटे हैं जितंदर जी ऐसा था कि ज लेने के बाब जूद भी हमें जॉब नहीं मिलने जा रहा अब वो जेनरल लाइन में जा करके वो अपने आपको तयार कर रहे हैं लेकिन अब जेनरल लाइन में जो भी थोड़ी बहुत वेकेंसिस थी वो भी समाप्त हो गई कुछ तो आपका कहिए कि सरकार और कुछ इस को जो कुछ भी कारण रहा हो जो भी उनकी मजबूरी रही हो जो भी सरकार में है मैं नहीं जानता सरकार के अंदर की बात लेकिन बाहर से जो हमें लगता है कि उनके तरफ से कोई प्रियास नहीं किया जा रहा है कोई साहन भूती पुर्वक बिचार नहीं किया जा रहा है छात अगर बेटे को कई अघात होता है तो बाप को दर्द होता है बिल्कुल हमेशा आप लोग तयार करते हैं दीन रात एक करते हैं कोई कहता है कि चाणाक के ने कहा था कि तीन मिनट में पूरी पढ़ाई लोग पढ़ने वाले पढ़ लें लेकिन आप लोग 16-16 गंटा 15-15 गंट के आप तक आते हैं लेकिन उनका सपना सकार नहीं हो पाता है अब तूट जाता है इसे world वो तो यही है लेकिन हम लोग इनसान हैं और इनसानка अंदर जी जी विशा होती है इस्तितियां कठिन हो सकती है हमारे प्रतिकूल हो लेकिन हमें कभी आशा का दामन नहीं छोड़ना चाहिए निराश नहीं होनी चाहिए और मेरा तो सारे यूध से या सारे लोगों से ये संदेश रहेगा कि कितनी भी बिकट प्रिस्ति हो जाएं कितनी भी खराब इस्तियां हो जाए आशा बनाए रखो आज नहीं तो कल सूरज निकलेगा डात चाहे कितनी भी लंबी हो कितनी भी गनी हो आज नहीं तो कल सूरज निकलेगा कुछ न कुछ होगा हमें तब तक लगातार मेहनत करना है थक हार के बैठना नहीं है हमें अराम नहीं करना कभी कभी उम्र भी खतम हो जाता है उम्र के पढ़ाओं पे आप सुने होंगे कि ऐसे में आके डिप्रियसन यू हो जाता है कि लड़की फांसी तक दे देते हैं आपने भी सुना होगा कि यूँ आ गया कि लड़की फांसी तक देना तो उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे सर नहीं मैं तो यही कहना चाहूँगा कि भाईया जान देना जो है वो कोई समस्या का समधान नहीं है उससे बेतर है कि आप यहां पे रहेंगे और हम लोग संजुक थो करके संबली थो करके सिस्टम को बदलने का प्रयास करेंगे कुछ न कुछ ऐसा करेंगे सर ऐसे ही छात्रों ने कभी छात्रा अंदोलन किया था दूसरा छात्रा अंदोलन भी हो सकता है तीसरा भी हो सकता है इस्तितिया अगर ऐसी आएंगी तो उस आंदोलन के लिए भी हमें तयार होना परेगा सही का आपने सर कभी-कभी लगता है कि छातर अकेले हो जाते हैं और छातर उम्मिद अगर लगाते हैं तो एक टीचर सही लगाते हैं कि उन्होंने मुझे इस काबिल बनाया है तो सबसे अगर कोई काता है कि सर आगसा देखता है कि अंदोलन होता है तो लोग नेता को खोजते हैं लेकि जब टीचर और स्टुडेंट की बीच में स्टुडेंट अगर अंदोलन करता है तो तुरंत पहले टीचर को खोजता है सर तो उसमें भी देखा जाता है कभी कभी कि teacher लोग समलित नहीं हो पाते हैं डरते हैं तो ऐसे teacher के वैरा में क्या कहाना चाहेंगे नहीं डर जो डर गया हो तो मर गया उसको सो गबर सिंग पहले बोल के गया है तो डरने जैसी कोई बात नहीं है ये हमारी जिम्मेदारी है अगर मैं सिछक हूँ तो सिर्फ अपने परवार को चलाना या पैसे कमा करके अपने आपको ठीक से रखना सिर्फ इतना ही अपना काम हमारी एक समाजिक जिम्मेदारी है हम कितने बच्चों को ट्रीट करते हैं उनको किसी काविल बनाने का कोशिस करते हैं और उनमें से अगर उनका सपना तूटता है तो उनके निरासा के छन में खरे होने की जिम्मेदारी भी हमारी ही होती है और हम उनके साथ हमेशा खरे किसी की आप बहुत बड़ा नौकर बनने से अच्छा है कि एक छोटा सा मालिक बनने बिल्कुल बिल्कुल आप भी चाहते तो डियम होते और डियम बनके बहुत करते तो अपने जीले में भ्रमड करते और टेंसन पूरा दुनिया बरका होता लेकिन आप आज नौ जाने कितने डियम तयार कर रहे हैं यह आपको खुद नहीं पता होगा आप मुझे बताओ कि क्या आपका जो कष्ट है वो मैं तो महसूस नहीं कर सकता लेकिन मैं यह समझ जरूर सकता हूं समझने की कोशिश जरूर कर सकता हूं कि उन कष्टों से आपने कैसे लराई लड़ी है और समाज में आपने अस्थान अपना बनाया है आप से लोगों को स साथ रहना आसा विश्वास के सहरे ही जिन्दगी की नईया पार होती है और यही आपको मंजल तक पहुंचाएगी सर आपने सब्द जो का सच का है तो इसी समाज ने हमारे जैसे को अनभिग या अनदेखा किया है लेकिन कहीं न कहीं आप जैसे लोग ने कलम थमाया कि बेटा तुम्हें रुकना नहीं है और आज मैं जो मुझ बोल रहा हूं आप जैसे किसी टीचर का आप जैसे लोगों का कि मैं बोल पा रहा हूं कहते हैं कि सिच्छा ओ सेरनी का दूद है जो पीएगा दाड़ेगा बिल्कुल जरूरी नहीं कि मैं नौकरी कर लूगा नौकरी करके क्या करूगा बधित आप जैसे महान बेक्ति से तो हमारी मुलाकात नहीं होती साइद जीतेंदर को आप नहीं जान है सर और आप लोगों ने दिया है सर नहीं हम लोग की सारी समझ सुबकामना है आपके साथ है और आपको बढ़ता हो आद देखके हमें ऐसा लगता है कि इस धर्ती पे खुदा है इस धर्ती पे भगवान है और वो जिसका कोई नहीं दुनिया में उसका खुदा है भगवान अगर कहा जाए सर तो सच बता तो जीतिंदर की भावना को सरी भगवान समझ सकता और आप मेरी भावना को समझते हैं आप से बड़ा भगवान कौन हो सकता है भगवान को मैं देखा नहीं हो सर अमलब दो बस साधारन इंसान है और इतना जरूर है कि जो भी अपने संपर्क में आते हैं चाहे वो छातर हो या जो हो तो थोड़े संबेधना के साथ उनकी बातों को सुनते समझते हैं और उनके दुख दर्द को महसूस करने की कोशिस करते हैं और उनके साथ जुरे ड़ने का प्रयास करते हैं कुछ ऐसार ही होता है कि बहुत मतलब हो जाता है मैं देख सांसिता गजब ती सरलता गजब ती आज दुaste हो सरल चैड़ा हुआ अज भी दिख रहें अभी कुंड डहे की नहीं कि आप इस वे आगा है मैं इसा होथा भी इसा जो करना चाहिए नहीं अगर सिछाक तो एक चीत को छीचा टो लोग कि आते हैं कि कि इसुदी हो गया है जिट्छा using LP होना चाहिए कि नहीं समुनाई नहीं सिच्चक क्या सेलेबरीटी होगा सिच्चक तो सिच्चक होता है ये तो लेकर कुछ लोग है सर इसी में कुछ लोग है कि अपने आपको Disability मानते हैं उनके लिए क्या कई तो अच्छी बात नहीं है लेकिन हाई की नहीं सर आप बता है बिल्कुल इसी धर्ती पे हर एक तरह के इंसान पाये जाते हैं और हमेशा ये जितेंदर जी ऐसा है ना कि धर्ती पे अच्छे बुरे दिन रात ये एक ही सिक्के के दो पहलू है और दोनों तरह के लोग यहां प अपना काम कर रहे हैं इस पर कोई कोमेंट जैसी बात नहीं है आपने जो कीमती समय दिया है जितेंदर आज इवान रिडी है लास्ट सवाल करना चाहूंगा सर आप हमारे दिव्यां के साथ आज बैठे हैं ना जाने कितने यूटूबर कितने मीडिया वाले कितने अख़ब लेकिन मैं मीडिया से भागता रहता हूँ और इनफेक्ट क्या है कि अपने काम में मैं ज्यादा ब्यस्त रहता हूँ मेरा मानना है कि काम इतनी खामोसी से करो कि सफलता सोर मचा दे हम लोग कहो कम और करो ज्यादा की नियत से काम करते रहते हैं लेकिन आपके साथ बैठने क जो प्रस्ताव था उसको मैं नकार नहीं सका मैं बार-बार आपके साथ बैठना चाहूंगा बट इन जनरल में मीडिया वालों से परहेज ही करता हूं क्योंकि मुझे वो सौक नहीं है कि मैं इस्टार बनूँ और यह बनूँ जितन दर मीडिया वाला नहीं है जितन दर एक व करदा मत दे खुदा जी तो आप लोग नहीं का कि तुम इतिहास नहीं भूगोल लिख दे बिल्कुल जितन दर भूगोल लिखेगा सर आप लोग बस सही आशिरवाद बनाएं हैं और मुझे मेरा विश्वास है कि आप भूगोल लिखे चलिए सर आज आपने मुझे उस सार करता हैं मैं हूँ आपका अपना जी तेंदर दिव्यांग और आप देख रहें मेरा यूट्यूब चैनल जोस एक्स्प्रेस नमस्कार दुस्तर पडाम सर रहें